नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर निखिल, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बहुत ही इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन जिसका नाम है दोस्तों kreosote. आठ प्रकार की ऐसी डिजीज होती है जिसमें kreosote मेडिसिन का यूज किया जाता है। ये जो डिजीज होती है बहुत ही रेयर होती है, बहुत ही कम पेशेंटों में हमें यह देखने को मिलती है। दोस्तों, यदि आप थूजा मेडिसिन यूज करते हैं या आप मेजेरियम मेडिसिन यूज करते हैं या आप स्टेफिसगिरिया मेडिसिन यूज करते हैं या आप सीपिया मेडिसिन यूज करते हैं तो उसके साथ kreosote मेडिसिन का कंपैरिजन किया जाता है। आज की इस वीडियो में मैं आपको kreosote मेडिसिन के बारे में पूरी जानकारी दूंगा कि इस मेडिसिन का यूज किस पोटेंसी में किया जाता है, कब तक रेगुलर इस मेडिसिन का यूज किया जाता है, क्या कंपैरिजन हमें देखने को मिलेंगे तो पेशेंट्स को हमें kreosote मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है, क्या इसके एग्रावेशन होते हैं, क्या इसके एमेलोरेशन हमें देखने को मिलते हैं। पूरी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आपको मिलने वाली है, तो इस वीडियो को आप अंत तक देखें, मेडिसिन को अच्छी तरह से समझें, मेडिसिन का यूज करके अपनी प्रॉब्लम्स को पूरी तरह से ठीक करें। तो चलिए देर ना करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं, यदि आप हमारे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो रेड कलर की बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही साथ बेल आइकन की घंटी को जरूर प्रेस करें ताकि सभी लेटेस्ट मेडिसिन की अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। दोस्तों, यदि आप कभी कमेंट करते हैं, कमेंट का रिप्लाई आपको नहीं मिल पाता है, यदि आप किसी लॉन्ग टर्म डिसीज से सफर कर रहे हैं उससे रिलेटेड यदि आप मेडिसिन पूछना चाहते हैं तो रात्रि नौ बजे आप हमारी लाइव क्लिनिक ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, बात करेंगे इसके बेलमार्क की नोट सिम्टम के बारे में। मैं यहाँ जो भी आपको सिम्टम्स बताने जा रहा हूं या इसके बेलमार्क की नोट सिम्टम ही है kreosote के। दोस्तों, पहले नंबर पे आता है इसके जो स्राव होते हैं बहुत ही ज्यादा तीखे होते हैं, जो भी इसका जो डिस्चार्ज होता है बहुत ही ज्यादा तीखा होता है, यानी कि जहां जहां लगता है वहां की जो स्किन होती है वह छिल जाती है और वहां पे जलन आपको महसूस होती है। यह जो स्राव होता है हमारे नोज से भी हो सकता है, जिन नोज से जो डिस्चार्ज होता है वह बहुत ही ज्यादा एक्रिड होगा। आंख से जब आंसू आएंगे तो जो आंसू आते हैं वह एक्रिड होते हैं और जहां जहां लगते हैं वहां पे जलन आपको महसूस होती है और जो डिस्चार्ज होता है वह बदबूदार होता है। यह हमें kreosote में यह लक्षण हमें पेशेंटों में देखने को मिलता है। आपने देखा होगा कई बार पेशेंट को चोट लग जाती है और चोट लग जाने के कारण जो पीप निकलती है और जो पानी निकलता है वह एक्रिड होता है और वहां छिल जाता है और छिलने के छिल जाता है और जो पीप होती है उसका बहुत ही ज्यादा बदबूदार होता है। कई पेशेंटों को आपने देखा होगा कि उनका जो पसीना होता है बहुत ही ज्यादा बदबूदार होता है। वह किसी भी कमरे में जाते हैं कमरा महकने लगता है। यह पेशेंट्स का लक्षण जो है हमें सोराइनम में भी देखने को मिलता है और kreosote में भी हमें यह लक्षण देखने को मिलता है, पर उसका जो डिस्चार्ज होता है बहुत ही ज्यादा एक्रिड होता है। आपने देखा होगा कुछ लेडीजों को व्हाइट डिस्चार्ज की प्रॉब्लम होती है। व्हाइट डिस्चार्ज जैसे ही होता है तो उनका जो विजाइना में जो डिस्चार्ज होता है वह एक्रिड होता है, वहां की जो स्किन होती है, वहां की जो त्वचा होती है वह छिल जाती है और जो व्हाइट डिस्चार्ज होता है बहुत ही ज्यादा बदबूदार होता है।
यदि लेडीज कमरे में बैठी भी है तो थोड़े पास में किसी के भी नजदीक में जाती है तो वह जो डिस्चार्ज होता है बदबूदार होता है और वह महकने लगता है। Is the hallmark keynote symptom of this kreosote medicine. इस तरह के जो डिस्चार्ज होते हैं एक्रिड होते हैं, बदबूदार भी होते हैं, तो उसमें kreosote मेडिसिन का यूज किया जाता है। जैसे आप एग्जाम्पल पे यहां भी समझ सकते हैं, यदि आपके कान से डिस्चार्ज हो रहा है, यदि वह एक्रिड है या कान पक चुका है, कान से पीप निकल रही है, पस निकल रहा है, वह बदबूदार है, तब भी वहां पे kreosote मेडिसिन का यूज किया जाता है। आशा करता हूं दोस्तों आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। शरीर से कहीं भी किसी भी तरह का स्राव हो रहा है, डिस्चार्ज हो रहा है, वह एक्रिड है, बदबूदार है, तो सोराइनम के साथ इसकी तुलना करके kreosote मेडिसिन आप यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है दोस्तों हमारे दांतों के लिए एक स्पेसिफिक मेडिसिन है। इसका यहाँ बेलमार्क कीनोट सिम्टम पेशेंटों में हमें यहाँ देखने को मिलता है। दांत हर व्यक्ति के लिए बहुत ही ज्यादा खूबसूरत होते हैं। यदि किसमें किसी भी प्रकार का सड़न हो जाए, गलन हो जाए, काले हो जाए, पीले हो जाए, या वह हिलने लगे, या वह जो हमारे दांत होते हैं वह शेप एंड साइज में ना हो, तो पेशेंट्स को काफी समस्याओं का सामना करना पड़ता है और सामने वाले व्यक्ति को उनके दांत, आपके दांत जो है अच्छे नहीं दिखते हैं। तो किस तरह के दांत आपको देखने को मिलेंगे, तो किस तरह की मेडिसिन हमें यूज करनी चाहिए। दोस्तों kreosote पेशेंटों को तब दी जाती है जब बेबी के दांत निकलते हैं, न्यू बॉर्न बेबी जो होते हैं उनके दांत निकलते हैं और वह उसमें सड़न लग जाती है, वह सड़ने लगते हैं, ऊपर से जो है घुरने लगते हैं और छोटे-छोटे दांत रह जाते हैं, तो उसमें kreosote मेडिसिन का यूज किया जाता है। Is the hallmark keynote symptom of this kreosote medicine. यह लक्षण किसी भी मेडिसिन में आपको देखने को नहीं मिलेगा, ओनली फॉर यह kreosote का सिम्टम्स है। आप kreosote मेडिसिन पेशेंट्स को देंगे तो वह प्रॉब्लम पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। दूसरे नंबर पे आता है दोस्तों, आपने देखा होगा बहुत सारे पर्सन से आप बात करते हैं तो उनके दांतों में ऐसे ब्लैक कलर की लाइनें खिंची होती है और दांत का कलर चेंजेस हो जाता है। कई तरह के टूथपेस्ट किए जाते हैं, कई तरह से दांतों को साफ किया जाता है, बहुत सारे उपाय किए जाते हैं, घरेलू उपचार भी किया जाता है, पर जो काली लाइनिंग होती है पूरे दांतों में वह ठीक नहीं होती है। तो उसमें स्टेफिसग्रिया मेडिसिन का यूज किया जाता है। Is the hallmark keynote symptom of this Staphysagria thirty potency में यूज की जाती है, चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम को। इस तरह के दांत आपको देखने को मिल रहा है तो आप इस मेडिसिन का यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन आती है दोस्तों mezereum and thuja. Mezereum patients को जब दी जाती है जब पेशेंट्स के जो दांत होते हैं अचानक से टूटने लगते हैं, अचानक से हिलने लगते हैं, उसमें मेजेरियम मेडिसिन का यूज किया जाता है। नेक्स्ट मेडिसिन आती है दोस्तों थूजा। थूजा पेशेंट को जब दी जाती है जब जो दांत होते हैं जड़ों से जड़ों में सड़न लग जाती है और ऊपर से जब भी आप दांत देखते हैं तो वह साफ दिखाई देते हैं, किसी भी तरह के कोई उसमें कालापन देखने को नहीं मिलता है, दांतों में सड़न लग जाती है, तब पेशेंट को थूजा मेडिसिन दी जाती है। इन तीन मेडिसिन का उसमें यूज किया जाता है दांतों में। kreosote medicine, kreosote कब दी जाती है मैंने आपको बता चुका हूं। स्टेफिसगिरिया कब दी जाती है, दांतों में काली रेखाएं बारीक बारीक सी पड़ जाती है, दांत जो है ऊपर से खिरने लगते हैं, टूटने लगते हैं, तब स्टेफिसगिरिया दी जाती है। मेजेरियम कब दी जाती है, अचानक से हमारे दांतों में दांते हिलने लगते हैं, ऊपर से टूटने लगते हैं, सड़न लगने लगती है, तब मेजेरियम दी जाती है। और थूजा कब दी जाती है, जो हमारी दांतों की जो जड़ें होती है उसमें इन्फेक्शन हो जाता है और वह हिलने लगते हैं, तब थूजा पेशेंट को मेडिसिन दी जाती है। यह एक स्पेसिफिक मेडिसिन है, इस मेडिसिन का आप यूज कर सकते हैं। दोस्तों नेक्स्ट लक्षण आता है, कहीं भी यदि आपको चोट लग जाती है, आसानी से आसानी चोट में ज्यादा खून का निकलना is the well mark keynote symptom of this kreosote medicine. यदि आपको छोटी सी पिन भी चुभ गई है, पिन चुभने के कारण आपको ब्लड ज्यादा, बहुत ज्यादा डिस्चार्ज हो जाता है, चाहे बा आपके शरीर में कहीं भी कोई भी चोट हो, आपको यदि ब्लड ज्यादा डिस्चार्ज हो जाता है तो उसमें kreosote मेडिसिन का यूज किया जाता है। आपने देखा होगा ब्लड को स्टॉप करने के लिए हेमामेलिस और मेलिफोलियम मेडिसिन का यूज किया जाता है। यहाँ पे जो kreosote का वेलमार्क की नोट सिम्टम हमें यहाँ देखने को मिलता है, यदि आपके शरीर में पिन चुभ गई है तो ब्लड ज्यादा निकलने लगता है, खांसी चल गई बहुत ज्यादा होने लगी है तो खांसी के साथ ब्लड आने लगता है, नाक में कभी चोट लग गई है तो नाक से बहुत जल्दी ब्लड आने लगता है। इस तरह का कहीं भी आपको हल्की फुल्की चोट लग जाने के बाद यदि खून जल्दी आने लगता है तो उसमें kreosote मेडिसिन का यूज किया जाता है। नेक्स्ट इसका लक्षण हमें यह देखने को मिलता है, बच्चे रात में सोते समय बेड पे पेशाब कर देते हैं। यह शुरुआत में यूज की जाने वाली एक स्पेसिफिक मेडिसिन है। छोटे जो बच्चे होते हैं, यदि शुरुआत में ही बच्चे को यह मेडिसिन दी दी जाए तो वह नींद में पेशाब करना बंद कर देते हैं। बच्चे को स्वप्न यह आता है कि हम बेड पे सोए हुए, बच्चे को यह सपना आता है, बच्चा बेड पे सोया होता है और वह बाहर लेट बाथ में बाथरूम करने जाता है, यह उसे सपना आता है और वह पेशाब कर देता है। जब उसकी नींद खुलती है तो वह उसका बेड जो है गीला हो जाता है। इस तरह के स्वप्न में नींद में पेशाब बच्चा कर देता है, तब वहां पे kreosote मेडिसिन का यूज किया जाता है। यह इसका वेलमार्क की नोट सिम्टम है। अनदर मेडिसिन में यह सिम्टम्स आपको कभी भी देखने को नहीं मिलेंगे। इस तरह के सिम्टम्स आपको देखने को मिल रहे हैं तब आप इस मेडिसिन का, kreosote मेडिसिन का यूज कर सकते हैं।
नेक्स्ट लक्षण आता है दोस्तों लिकोरिया में। लिकोरिया में मैंने आपको बताया था, लिकोरिया का जो डिस्चार्ज होता है बहुत ही ज्यादा एक्रिड होता है, बहुत ही ज्यादा बदबूदार होता है। सीपिया के साथ इसकी तुलना की जाती है। सुपिया, सीपिया का जो डिस्चार्ज होता है वह एक्रिड नहीं होता, पर बदबूदार उसमें हमें देखने को मिलता है सीपिया में भी, पर इसमें एक्रिड होता है। इसलिए हम दोनों को कंपेरिजन करके पेशेंट्स को कोई एक सेलेक्टेड मेडिसिन दे सकते हैं ताकि बाई डिस्चार्ज की जो पेशेंट को प्रॉब्लम होती है वह पूरी तरह से ठीक हो जाती है। नेक्स्ट आता है दोस्तों इर्रेगुलर मेंसेस, मेंसेस का टाइम पे ना हो पाना, ब्लड का अत्यधिक मात्रा में जाना, और जब ब्लड जाता है तो वहां का जो डिस्चार्ज होता है कई बार हमें एक्रिड देखने को मिलता है, तब पेशेंट्स को हम kreosote मेडिसिन देते हैं। यदि आपको कभी वेजाइना से ब्लड वगैरह आ गया है, बार बार वेजाइना से ब्लड आ जाता है, वहां की जो त्वचा छिल जाती है, वहां पे जो डिस्चार्ज होता है बहुत ही ज्यादा एक्रिड होता है, तब आप kreosote मेडिसिन ले सकते हैं। kreosote मेडिसिन आप किस पोटेंसी में यूज करेंगे? kreosote मेडिसिन थर्टी पोटेंसी में यूज की जाती है। चार बूंद सुबह, चार बूंद दोपहर में, चार बूंद रात में, कंटिन्यू एक से दो महीने तक इस मेडिसिन का हम सेवन कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है दोस्तों 200 पोटेंसी में। 200 पोटेंसी में दिन में एक बार इस मेडिसिन का सेवन किया जाता है। रेगुलर इस मेडिसिन का सेवन एक महीने तक किया जाता है, इसके बाद इस मेडिसिन को स्टॉप कर दिया जाता है। वन एम पोटेंसी में भी यह मेडिसिन आती है। वन एम पोटेंसी में सप्ताह में एक बार चार बूंद सीधे डायरेक्ट टंग डोज दिया जाता है। पेशेंट की कंप्लेंट पूरी तरह से ठीक हो जाती है। एक महीने के बाद इस मेडिसिन का रिपीटेशन करने की आपको आवश्यकता नहीं होगी, आपकी जो प्रॉब्लम है वह पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। यदि बात करें दोस्तों गर्म प्लेस में इसकी तकलीफें बढ़ जाती है, ठंडी हवा में घूमने में पेशेंट्स को आराम होता है या इसके एग्रावेशन विथ एमेलोरेशन होते हैं। आशा करता हूं दोस्तों आप कंपैरिजन अच्छी तरह से समझ गए होंगे। कंपैरिजन करके आप घर में ही मेडिसिन लेके अपनी प्रॉब्लम्स को पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं। यदि आपको किसी भी तरह का कोई भी कंफ्यूजन है तो आप लाइव क्लिनिक में पूछ सकते हैं। यदि आपको किसी भी तरह की कोई भी लॉन्ग टर्म डिसीज हो गई है, आप किसी डिसीज से सफर कर रहे हैं, यदि आप ऑनलाइन कंसल्टेंसी लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के नीचे पूरी जानकारी दी गई है। स्क्रीन में अपना Whatsaap number दे देता हूं, आप हमसे भी ऑनलाइन कंसल्ट कर सकते हैं। दोस्तों आशा करता हूं आज का वीडियो यह आपको अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके रेड कलर की बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी को जरूर प्रेस करें ताकि सभी लेटेस्ट मेडिसिन की अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।